भाग्य कोई लिखा हुआ दस्तावेज नहीं, इसे रोज रोज स्वयं ही लिखना है। ठीक है, आशा करता हूँ ये ये पंक्ति जो है आप लोग को समझ में आई होगी। जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का स्वागत करता हूँ। छात्रों, हमारा विषय चल रहा है भारतीय भूगोल, और भारतीय भूगोल में हमने बहुत सारे सीरियस टॉपिक पिछली कक्षाओं में किए। आज जो है पर्यटन स्थल से रिलेटेड प्रश्न जो पूछे जाते हैं, जो पूछे गए हैं, उन प्रश्नों को आज हम इस सत्र में करेंगे, और साथ में जनजातियों से रिलेटेड जो प्रश्न पूछे जाते हैं, जो पूछे गए हैं और जो पूछे जा सकते हैं, उन प्रश्नों को आज इस, इस सत्र में हम करने वाले हैं। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए प्रश्न सत्र को प्रारंभ करते हैं। प्रश्न के तौर पर इस प्रकार आइए, ये रहा हमारा विषय भारतीय भूगोल, भारत में पर्यटन एवं जनजाति से रिलेटेड जो प्रश्न है आज इस सत्र में देखेंगे। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है हमारा, सूची एक तथा सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट को से सही उत्तर दीजिए। ये इंग्लिश मीडियम वाले छात्र जो है वो हमेशा जो है बोलते हैं कि मतलब नहीं दिख रहा है सर इस टाइप का, तो याद रखिएगा। आइए इस प्रश्न को हल करते हैं। ठीक है, तो वो भी देख लें भाई, इसलिए बता रहा था मैं। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। आइए, तो याद रखिएगा जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में याद रखना है आपका, यहाँ दिख रहा है राज्य एवं पर्यटन केंद्र, जो जहाँ घूमने के लिए जा सकते हैं, इनमें से कोई ना कोई जरूर घूमने गया होगा इन क्षेत्रों में। ठीक है, इंग्लिश मीडियम वाले लोग ज़्यादा गए होंगे, देख लो इधर है। ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर कहाँ है आपका? जम्मू कश्मीर हमारा केंद्र शासित प्रदेश है जो कि उत्तर में स्थित है और गुलमर्ग स्थापित है। तो ए का थ्री दिखाई दे रहा है यहाँ, कितने में ये दिखाई दे रहा है आपका। ठीक है, हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में याद रखना है कसौली। ठीक है, ये भी एक पर्यटन केंद्र है आपका। ठीक है, आपका शिवालिक श्रेणी वाली क्षेत्र के में पाया जाता है। ठीक, उस प्रकार से याद रखना है। तो कहाँ दिख रहा है आपका? बी का फोर, बी का फोर ये दिखा, यही इसका आंसर होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से इसे याद किया जा सकता है। ठीक, अरे ये दिख रहा है। ठीक, उसके बाद क्या है, गुजरात का हो जाएगा आपका उड़वाड़ा। ठीक है, ये जगह में क्या बोलते हैं आप देख सकते हैं, एक बार सर्च करके देखिए गूगल में, बहुत ही सुंदरतामय जगह है। और ये आपका तमिलनाडु में आपका पॉइंट कैलीमर, ठीक है, point Calimere, Cape Comorin, point Calimere यहाँ के आपके पर्यटन क्षेत्र है आपका। और याद रखिएगा जो है कच्छ कच्छ खरण वाला क्षेत्र है, या बायोस्फीयर रिजर्व को छोड़ के वो वाला क्षेत्र भी जो है आपका पर्यटन के दृष्टिकोण से बहुत ही अच्छी जगह है आपका रामेश्वरम। ठीक है, तो ऐसी जगह जो है आप क्या बोलते हैं पर्यटन के लिए घूमने जा सकते हैं, लेकिन सबसे पहले पढ़ाई करो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए, तभी तो अधिकारी बनोगे जी। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आइए, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ठीक है, आइए देखिए, ये लो भाई इंग्लिश मीडियम वाले, ठीक, इंग्लिश इंग्लिश मीडियम वाले दिख रहा है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आइए। ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना है इसे आपका पर्यटन स्थल, ठीक है, और राज्य, ठीक, देखें भाई कहाँ कहाँ क्या क्या चीज़ है। चकराता, चकराता जो है वो आपका, हाँ ठीक, चकराता जो है आपका उत्तराखंड वाले क्षेत्र में मिलेगा, ठीक है। एक का तीन कहाँ कहाँ दिख रहा है, ठीक, यहाँ दिख रहा है और आपका यहाँ दिख रहा है, ठीक, यहाँ दिख रहा है आपका, यहाँ दिख रहा है, ठीक। उसके बाद आपका हो जाएगा हफलांग कहाँ है, हफलांग असम में है, ठीक है। कोई से सेशन में तो जरूर इसके बारे में बताया था मैं, ठीक है। उसके बाद है कलिम्पोंग, कलिम्पोंग कहाँ है, तो यहाँ देख लेते हैं ना भाई किसमें किसमें है। आगे बढ़े तो ये आपका बी का फर्स्ट, ये रहा सी आंसर, इसे और थोड़ा छोटा कर देता हूँ इस प्रकार से, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा इसका आंसर इस प्रकार से होगा, तो क्या हो जाएगा इसका, पश्चिम बंगाल में है कलिम्पोंग और आपका कुफरी हिमाचल प्रदेश में। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तीन, निम्नलिखित स्थलों स्मारकों पर विचार कीजिए, ठीक है, ओके। चंपानेर पावागढ़ पुरातात्विक उद्यान, ओके ठीक है। छत्रपति शिवाजी रेलवे स्टेशन मुंबई, ठीक है। माम मामल्लपुरम, ठीक है। सूर्य मंदिर कोणार्क उड़ीसा, ठीक है। क्या बोलता है प्रश्न, उपरोक्त में से कौन सा यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में सम्मिलित है? याद रखिएगा वन टू थ्री फोर चारों जो है वो आपका यूनेस्को के विश्व विरासत सूची से संबंधित है। और आपका याद रखिएगा छात्रों, ये प्रश्न इसलिए करा जा, कराया जा रहा है कि बार बार मैं बोलता हूँ न्यूज़पेपर पढ़ो और कौन कौन से क्षेत्र जो है यूनेस्को के विश्व विरासत सूची के अंतर्गत आते हैं उन्हें भी हमें परीक्षा के दृष्टिकोण से याद रखना अनिवार्य है। जैसे गुजरात का धौलावीरा जो है अभी कुछ सत्र पहले ही जो आपका यूनेस्को की विश्व विरासत सूची के अंतर्गत आया था, तो वैसे ही सारे तथ्यों को हमें याद रखना अनिवार्य है। सभी राज्य व्रत जो है ये प्रश्न आपका जो ये तथ्य हैं वो देखने को मिलते हैं, ठीक है। न्यूज़पेपर को उस प्रकार से पढ़ना है, ठीक है। ये नहीं देखना है कि कहाँ गड्ढा हो गया, कहाँ पानी आ गया, प्रशासनिक अधिकारी बनोगे तो सब खत्म कर दोगे, ठीक है। चलो आइए प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, आइए, ठीक। प्रश्न क्रमांक चार है हमारा, भारत सॉरी दक्षिण भारत के भगवान रंगनाथ, जिन्हें भगवान वेंकटेश भी कहते हैं, का मंदिर स्थित है। ओके, याद रखिएगा कर्नाटक में स्थित है आपका बिलीगिरी रंगा पहाड़ी पर आपका इनका मंदिर, ठीक है, भगवान वेंकटेश जी का। ठीक, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक पांच हमारा, भारतीय पर्यटन मंत्रालय ने भारत में पर्यटन को प्रोत्साहित करने हेतु जिस अवधारणा को लोकप्रिय करने का उपयोग किया है वह है अतुल्य भारत, ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है, ठीक। पर्यटन का वृद्धि, पर्यटन स्थल का जो विकास करने के लिए जी वहां से राजस्व आएगा ना, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या है, अतुल्य भारत, राजस्व आएगा तो अतुल्य भारत, ठीक। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक छह, निम्नलिखित वैसे ही जो है अतुल्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम के छात्र कर दे तो कितना अच्छा हो जाएगा, एक एक छात्र जो है रोजगार पा जाएगा। चलो ये हमारा कंसेप्ट नहीं है, हमारा कंसेप्ट क्या है, हमें प्रश्न करना है भैया। आइए प्रश्न क्रमांक छह है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ओके, जयपुर गुलाबी नगर बिल्कुल सही है। उज्जैन महाकाल का नगर बिल्कुल सही है। कोलकाता आनंद का नगर एकदम राइट है। जैसलमेर झीलों का नगर, जैसलमेर नहीं है झीलों का नगर, उदयपुर है, याद रखिए। क्या है? उदयपुर। पढ़ाया हूं ना झील वाला क्षेत्र आप लोग को नक्शे में बताया था ना, उदयपुर आपका राजस्थान वाला क्षेत्र, राजसमंद, जयसमंद, डिडवाना, ठीक है, ये सब कहाँ है जो आपका झील, ये इसी क्षेत्र में है। उदयपुर याद रखेंगे झील, झीलों का नगर, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा और यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए, सॉरी, प्रश्न क्रमांक सात है, भारत में निम्नलिखित नगरों में से किसे गुलाबी नगरी कहते हैं? अभी तो बताया हूं, जयपुर को कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। प्रश्न क्रमांक आठ है हमारा, सूची एक को सूची दो में सम्मिलित कीजिए और सूची के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनिए। इंग्लिश मीडियम वाले देखो भाई, ठीक है, इस प्रकार से आप लोगों का मतलब प्रश्न है, ठीक। तो आइए, इस प्रकार से आपका के हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश का आपका हो जाएगा किलोंग, याद रखना है हिमाचल प्रदेश में किलोंग। तो एक का एक का तीन कौन कौन सा है आपका, ये है और ये है, ठीक है। उसके बाद जो है आपका उत्तराखंड में, उत्तराखंड में औली याद रखना है, ये पर्यटन स्थल है, ठीक। तो दिख रहा है कौन सा आपका, बी का वन, बी का वन दिखाई दे रहा है आपको ये, तो इस प्रकार से याद रखना है। तो क्या हो जाएगा आपका, कर्नाटक का फोर, ठीक, तमिलनाडु का क्या है, ऊटी, ठीक है, इस प्रकार से याद रख सकते हैं, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक नौ, निम्नलिखित में से किस राज्य में सबरी माता स्थित है? ओके, सबरी माता किस राज्य पे स्थित है जी? ठीक है, याद रखें केरल में स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए, पर्यटन स्थल से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं अधिकतर। प्रश्न क्रमांक दस, निम्नलिखित युग्मों, SSC वाले और रेलवे वाले लोग से भी बहुत प्रश्न आते हैं इससे, ठीक है। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, ठीक है, तीर्थ स्थान और अवस्थिति, ठीक है। श्रीशैलम नल्लमपल्ला पहाड़ी बिल्कुल सही है आंध्र प्रदेश में। ओंकारेश्वर सातमाला पहाड़ी, ओंकारेश्वर जो है वो मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश में ये सातमाला पहाड़ी तो नहीं है आपका, मध्य प्रदेश में है आपका सतपुड़ा और विंध्य पर्वत वाला क्षेत्र, सतपुड़ा के घने जंगल, बड़े अनमने जंगल बताया था ना, तो उसी प्रकार से है, ठीक। तो आपका ये जो है ये गलत होगा, ठीक। उक्त में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं, सुमेलित है? अच्छा सुमेलित ये तो सही है, ठीक। पुष्कर, पुष्कर कहाँ है? महादेव पहाड़ी बिल्कुल नहीं होगा। महादेव पहाड़ी कहाँ है आपका? मध्य प्रदेश बताया था ना। और ये आपका पुष्कर जो है, पुष्कर है आपका राजस्थान में। राजस्थान में बहुत ही आपका बेहतरीन पर्यटन स्थल पुष्कर, घूमने जाते होंगे राजस्थान लोग तो वो जरूर अच्छी तरीके से समझेंगे, ठीक है। मैं तो जाते ही रहता हूँ। तो ये क्या है आपका राजस्थान में, ठीक। तो आपका प्रश्न क्रमांक दस का एक होगा जी आंसर बस, ठीक है, तो केवल ए, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए।
सब कोई का अपना अपना जगह होता है ना, फेवरेट प्लेस, तो राजस्थान बहुत ही मनमोहक और बहुत ही प्यारा राज्य है, ठीक। इस प्रकार आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक ग्यारह है, निम्नलिखित में से कौन सा ध्वस्त नगर घोस्ट टाउन, अच्छा घोस्ट टाउन नहीं है, ओके ठीक है, कुलधारा, कुनुस घोटी, हाँ ये सब जो है घोस्ट टाउन है जी, याद रखना, ये नहीं है बस, बाकी सब घोस्ट टाउन है। ये प्रश्न इस प्रकार से पूछा है और पूछा भी जा सकता है, ठीक है। घोस्ट टाउन मतलब समझ रहे हो क्या होता है, भूत आ जाएगा। देखो कमजोर दिल वाले बिल्कुल इस प्रश्न को ना देखें, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक बारह है, मांद और मांड होगा वो, है ना, क्या होगा, मांड और महानदी के संगम पर कौन सा धार्मिक स्थल है? छत्तीसगढ़ वाले तुरंत प्रश्न का उत्तर लगाएं, ठीक है। तो याद रखिएगा चंद्रहासिनी देवी का मंदिर है मांड एवं आपका कहाँ पूछा है, cgpsc में पूछा है, चंद्रहासिनी देवी का मंदिर, ठीक है, मांड और महानदी के संगम में। छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी नदी जो है आपका, सबसे लंबी नदी जो है आपका कौन सी है, महानदी। और छत्तीसगढ़ में बहने वाली सबसे बड़ी लंबी नदी है जो आपका शिवनाथ नदी, ठीक है। अपवाद है प्रश्न में, छत्तीसगढ़ वाले बस ध्यान दें। तो इस प्रकार चंद्रहासिनी देवी गए हो जी घूमने छत्तीसगढ़ वाले, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> प्रश्न क्रमांक तेरह, एक सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ओके, चारागाह, चारागाह ऐसे मत बोलना सर यहाँ बकरी लेके जाना पड़ेगा, नहीं, चारागाह का मतलब होता है हिल स्टेशन, ठीक है। तब ये मत बोल देना सर चारागाह नाम क्यों रखा गया होगा इसका, भैया मैं पाणिनि नहीं हूँ, ठीक। तो इस प्रकार से प्रश्न है, प्रश्न को लाया गया है, ठीक। तो ये है बन्नी चारागाह, ओके, बन्नी चारागाह जी है जो वो आपका गुजरात में, ठीक है। तो एक का तीन होगा, कौन कौन सा है एक का तीन, ये हो गया और ये हो गया, देखो दोनों का उत्तर में इस प्रकार है। फिर उसके बाद है खजीरा और आपका पलानगाह, इस प्रकार से होगा ये आपका उत्तराखंड, ठीक। उसके बाद दिख रहा है कि इसमें दोनों में एक ही है, ठीक है। तो खजीरा, खज्जियार जो है वो आपका हिमाचल प्रदेश में है और पहलगाम जो है जम्मू कश्मीर में है। तो इस प्रकार से आंसर होगा डी का टू होगा, तो ये रहा आपका आंसर, ठीक है। इस प्रकार से आंसर लेना। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न सत्र को प्रश्न सत्र के प्रकार करते हैं। निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ सेम्पेन जनजाति पाई जाती है? अरे दादा रे, ठीक, ओहो सॉरी क्षमा चाहूंगा, ठीक है, फ्लो में आ गया था। सेम्पेन जनजाति, सेंटलिन जनजाति और जरावा जनजाति अंडमान निकोबार क्षेत्र में पाए जाते हैं, तो निकोबार द्वीप समूह इसका आंसर होगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ऐसे वर्ड का प्रयोग कर देता हूँ भाई, तो थोड़ा सा नाराज मत होइएगा, ठीक है। सही संबंध बनाइए, ओके बना देते हैं। क्या क्या दिया है आपका, भील, रांची का पठार, ओके खर्च, यहाँ ठीक, जगह का नाम दिया हुआ है आपका, तो इस प्रकार से है ये, प्रकार याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक सोलह है, कौन सी जनजाति पशुपालन के लिए जानी जाती है? याद रखिएगा बकरवाल जनजाति जो है पशुपालन के लिए जानी जाती है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, संथालों में विवाह का सबसे सामान्य रूप कौन सा है? याद रखिएगा आपका बुपला, बुपला जो है आपका सामान्य इनके शादी का नियम है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आइए प्रश्न क्रमांक उन्नीस है, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी केरल में पाई जाती है? ओके ठीक है, देखते हैं। चेंचू जनजाति पाई जाती है जी केरल में। ठीक है, तो देखेंगे नक्शे में, पढ़ेंगे डिटेलिंग तो आपको समझ में आएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित अनुसूचित जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है? ओके, थारू जनजाति जो है वो आपका दीपावली को शोक के रूप में मनाई जाती है। ठीक है, यहाँ पढ़ते हैं हम प्रश्न क्रमांक इक्कीस, भारत के निम्नलिखित में से किन राज्यों में थारू जनजाति निवास करती है? ओके ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है इसे, तो याद रखना है झारखंड वाले क्षेत्र में आपका, सॉरी उत्तराखंड वाले क्षेत्र में आपका मिलेगा क्या? थारू जनजाति। ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक बाईस है, अंडी और अपोरतिपी नाम से प्रचलित विवाह किस आदिवासी समुदाय से संबंधित है? ठीक है, तो याद रखिएगा हो जनजाति से संबंधित है। ठीक है, और कमेंट बॉक्स में बताइए हो जनजाति कहाँ मिलती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ओके, बिहू असम, ओणम आंध्र प्रदेश नहीं होगा, ओणम कहाँ है आपका? केरल। ठीक है, कला एवं संस्कृति का भी क्लास होगा तो इस प्रकार से याद रख सकते हैं। तो ये क्या हो गया आपका? सुमेलित नहीं होगा, तो यही आंसर होगा। ठीक है, थोड़ा सा कला संस्कृति से प्रश्न है, ठीक है, जिसको हम अगले कक्षाओं में देखेंगे। ठीक है, प्रश्न क्रमांक चौबीस हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, गोवा कोंकणी सही है, मेघालय खासी सही है, नागालैंड आपका अंगामी सही है, सिक्किम तिब्बती नहीं है, यहाँ पर आपका नेपाली यूज़ करते हैं, नेपाली। ठीक, ओहो याद रखना है सिक्किम में क्या कौन सी भाषा का उपयोग किया जाता है? नेपाली, ना कि तिब्बती। ठीक, इस प्रकार से याद रखना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक 25 है, धुमकुरिया किस जनजाति का सामाजिक संस्था है? याद रखिएगा उरांव जनजाति का सामाजिक संस्था है। इस प्रकार से आज के 25 प्रश्न हमारे पूर्ण होते हैं। आशा करता हूं आप सारे तथ्यों को समझे होंगे और सारे तथ्यों को याद रखे होंगे। तो इसी के साथ अब हमारा जो पिछले कक्षा का प्रश्न था वो आज हम देख लेते हैं इस प्रकार से। ये रहा आपका आंसर जो कि मैंने करवाया था प्रश्न में, हल्दिया आपका इलाहाबाद में, जो कि सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग है। ठीक है, इस प्रकार से आज का जो प्रश्न है छात्रों वो कुछ इस प्रकार से है, जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। हिंदी मीडियम के लिए अलग है, इंग्लिश मीडियम के लिए अलग है, तो बिल्कुल ही सुनिश्चितता के साथ इस प्रश्न का उत्तर दीजिए कमेंट बॉक्स में। तो इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।